Welcome to study tips. आज हम करने वाले हैं 15 जून 2021 के सारे इंपॉर्टेंट current affairs. Video end तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको current affairs के सेक्शन में बहुत ही इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हो सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। और स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि आपको अगर इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आपको उसका डिस-, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया जाएगा, तो उससे आपको पीडीएफ को डाउनलोड करके वहां से आप रिवीजन कर सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि world donor, world blood donor day किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व रक्तदाता दिवस जो मनाया जाता है दोस्तों, वो मनाया जाता है 14 जून को, ठीक है। 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। और इस बार जो विश्व रक्तदाता दिवस का स्लोगन रहा है वो है give blood and keep the world beating, give blood and keep the blood world beating. तो आपको याद रखना है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे किस दिन मनाया जाता है? 14 जून को। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं वो जून मंथ के, वो सारे के सारे हम लोग क्या करते हैं अपने वीडियो में रिवाइज करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना रिवीजन इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड। फर्स्ट जून को कौन सा डे मनाया गया? Global parents day. First June को मनाया गया ग्लोबल पेरेंट्स डे। उसके बाद सेकेंड जून को कौन सा डे मनाया गया? सेकेंड जून को मनाया गया इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे और Telangana formation day. Third June को कौन सा डे मनाया गया? World bicycle day. World bicycle day आपको याद रखना है। फोर्थ जून को मनाया गया international day of innocent children victims of aggression. अगला है 5 जून को कौन सा डे मनाया गया? तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। और इसका थीम क्या रहा था? इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, इसे भी याद रख लेना है, ठीक है, इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। वहीं 7 जून को कौन सा डे मनाया गया? तो international level crossing awareness day और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, ठीक है, वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। 8 जून को कौन सा डे मनाया गया? वर्ल्ड ओशियन डे, विश्व महासागरीय दिवस। 9 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे, विश्व प्रत्यापन दिवस। और वहीं 10 जून को मनाया गया world ground water awareness day, यानी कि विश्व भूगर्भ जल जागरूकता दिवस। वहीं मनाया गया 12 जून को world child labour against day, यानी कि बाल श्रम निषेध दिवस, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। 13 जून को कौन सा डे मनाया गया था? 13 जून को मनाया गया था, ठीक है, इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे, यानी कि अंतरराष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस, ठीक है। तो इतने डेज हैं, इंपॉर्टेंट डेज हैं, जो कि एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो आपको इसे याद रखना है। और जानते हैं 14 जून को कौन सा डे मनाया गया? तो वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। चलिए अगले क्वेश्चन पर, और हमारा अगला क्वेश्चन है हमारा अगला क्वेश्चन है कि रघुवीर सिंह जिनका निधन हो गया वे कौन थे? तो रघुवीर सिंह जिनका कि अभी-अभी निधन हो गया है वो थे ब्रिगेडियर, ठीक है, आर्मी में वो कौन थे? इंडियन आर्मी में वो एक ब्रिगेडियर के पद पर थे और उन्हें महावीर चक्र से भी नवाजा गया था। महावीर चक्र से भी क्या किया गया था? नवाजा गया था, ठीक है, रघुवीर सिंह को। तो रघुवीर सिंह क्या थे? महावीर चक्र अवार्डी थे ब्रिगेडियर रघुवीर सिंह, जिनका कि निधन हो गया। देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो कि हमारे उपराष्ट्रपति थे, तो इन्होंने, इन्होंने ही इन रघुवीर सिंह को महावीर चक्र प्रदान करते हुए यहाँ आप देख पा रहे होंगे, तो इनके द्वारा इन्हें महावीर चक्र प्रदान किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से इसीलिए ये बन जाता है कि रघुवीर सिंह का निधन अभी हाल ही में हो गया है, ठीक है, तो आपको इसे याद रखना है। और हमारा अगला क्वेश्चन है कि होम इन द वर्ल्ड, देखिए एक बुक अभी अभी लॉन्च किया गया है होम इन द वर्ल्ड, ठीक है, तो home in the world book आपको याद रखना है। देखिए जितने भी बुक्स होते हैं ना वो सारे के सारे बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और आप लोगों के लिए जून मंथ तक के, ठीक है, जून मंथ तक के जितने भी इंपॉर्टेंट बुक है जो एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे अपने सेक्शन में, अपने current affairs वाले सेक्शन में, टॉपिक वाइज current affairs वाले सेक्शन में वो सारे बुक्स को लेकर आएंगे, जिससे आपको आसानी होगा टॉपिक वाइज current affairs में बुक्स वाले सेक्शन को देखने के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। तो home in the world book के लेखक हैं अमर्त्य सेन, ठीक है, अमर्त्य सेन, आप इसे जानते होंगे, इन्हें जानते होंगे, ये थे भारत के नोबल पुरस्कार इन्हें मिला था, ठीक है, तो नोबल पुरस्कार विजेता थे अमर्त्य सेन, इकोनॉमिस्ट हैं, ठीक है, और home in the world book इन्होंने लिखा है। इस बुक में इन्होंने बताया है कि जो राम रविंद्रनाथ टैगोर थे, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें अमर्त्य कहकर पुकारा, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें अमर्त्य कहकर पुकारा। और उसके बाद इन्होंने इस बुक में ये भी याद किया है कि जो कन्वर्सेशन था कलकत्ता के फेमस कॉफी हाउस का, कैम्ब्रिज का, ठीक है, मैक्स और केनीज का, ठीक है, मैक्स और केनीज एरो के जो आइडियाज थे, जो आइडियोलॉजी थे, उनका भी व्यूज इसमें, इस बुक में उन्होंने रखा है, ठीक है। तो ये है home in the world book जो कि लिखा गया है अमर्त्य सेन के द्वारा। और बात करते हैं यहाँ पर सौरभ गांगुली की, तो सौरभ गांगुली की जो ऑटोबायोग्राफी है, ये जो है एक तरह से संस्मरण बुक है, ठीक है, यादगार बुक है। याद ये क्या कर रहे हैं इस बुक में अपने सारे जो, जो भी जो इसके जीवन में जो घटनाएं घटी हैं उनको याद करके ये बुक लिखा है, होम इन द वर्ल्ड, ठीक है। सौरभ गांगुली का बुक है a century is not enough, a century is not enough, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों और ये ये एग्जाम में आता है, ठीक है। तो a century is not enough आपको इसे याद रखना है। वहीं पर वीवीएस लक्ष्मण का है 281 एंड बियॉन्ड, 281 एंड बियॉन्ड, ठीक है, इसको याद रखना है। सचिन तेंदुलकर का बुक का नाम क्या है? The playing it my way, playing it my way, ठीक है। तो ये हो गया बुक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन जो है कहा गया, एक मिनट, ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंच ओपन टेनिस। ठीक है, अभी अभी फ्रेंच ओपन टेनिस का समापन हुआ है, तो फ्रेंच ओपन टेनिस 13 जून को इसका समापन हुआ है। कब से स्टार्ट हुआ था? तो फ्रेंच ओपन टेनिस का स्टार्ट जो हुआ था वो 30 मई 2021, 30 मई 2021 से स्टार्ट हुआ और कब तक चला? 13 जून 2021 तक चला। कौन? French open tennis. और ये कहां पर होता है दोस्तों? तो ये होता है पेरिस के, ठीक है, पेरिस के रोलैंड गैरर्स सिटी है एक, पेरिस का रोलैंड गैरर्स सिटी है, यहाँ पर फ्रेंच ओपन टेनिस होता है। और ये यहाँ पर आप देख रहे होंगे इसका जो कोर्ट है, ये जो प्लेग्राउंड है, ये क्या है? क्ले कोर्ट है। ठीक है, क्ले कोर्ट है। तो आपको इसे भी याद रखना है कि जो फ्रेंच ओपन होता है वो क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। ठीक है, तो ये जो पूछ पूछ लिया जाता है ग्राउंड कौ, कौन सा टाइप का है, clay court, hard court, grass court, तो आपको याद रखना है फ्रेंच ओपन जो है वो क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। कौन सा सिटी में? रोलैंड गैरर्स, पेरिस, फ्रांस में। ठीक है, वहीं पर बात करते हैं कि ये तेरह जून तेरह जून को इसका समापन हुआ है और इस बार फ्रेंच ओपन टेनिस को जीता है मेन सिंगल्स में नोवाक जोकोविच ने। नोवाक जोकोविच ने, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि नोवाक जोकोविच ने इस बार ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 भी जीता है। ठीक है, नोवाक जोकोविच ने इस बार ऑस्ट्रेलियन ओपन ऑस्ट्रेलियन ओपन जो कि ग्रैंड स्लैम्स है ये सब, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 भी इन्होंने ही जीता है। और अभी अभी इन्होंने फ्रेंच ओपन भी जीत लिया। ठीक है, फ्रेंच ओपन 2021 भी जीत लिया। तो हम अभी बात करेंगे कि इनके द्वारा ये जीता गया है, ठीक है, और ये सर्बिया के खिलाड़ी है, इसको भी आपको याद रखना है कि ये सर्बिया के खिलाड़ी, ये भी पूछ लिया जाता है ये किस देश के खिलाड़ी है, तो सर्बिया के खिलाड़ी है। देखिए जो टेनिस होता है इसके चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट है, चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। कौन कौन से? तो याद आपको इस क्रम में रखना है कि ऑस्ट्रेलियन सबसे पहले होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस, ठीक है, उसके बाद होता है फ्रेंच जो कि अभी अभी हुआ है, उसके बाद होता है विंबलडन, विंबलडन, ठीक है, उसके बाद होता है यूएस ओपन, ठीक है, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। ये इनका क्रम याद रखना है, ये क्रम भी पूछ लिया जाता है, ठीक है, ये क्रम भी पूछ लिया जाता है कि किस सीरीज में, किस ऑर्डर में ये ओपन ग्रैंड स्लैम्स होते हैं। और इस बार ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 को नोवाक जोकोविच ने जीता है और फ्रेंच ओपन भी इन्होंने ही जीत लिया है। बात करते हैं कि फीमेल सिंगल यानी कि वुमेन सिंगल में, महिला एकल वर्ग में जो है फ्रेंच ओपन में किसने जीत दर्ज किया है, ठीक है, वुमेन सिंगल में किसने जीत दर्ज किया है। तो देखिए जो चेक रिपब्लिक जो एक कंट्री है उसकी एक खिलाड़ी है बारबरा, बारबरा, ठीक है, क्रेजिकोवा, बारबरा, यहाँ से याद रखना है, बारबरा क्रेजिकोवा, इसे आपको याद रखना है, बारबरा क्रेजिकोवा। इन्होंने जो फ्रेंच ओपन 2021 में बारबरा क्रेजिकोवा जो है फ्रेंच ओपन 2021 का वुमेन सिंगल का खिताब इन्हें मिला। वहीं बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन में वुमेन सिंगल किसने जीता था, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीता था, ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीता था नाओमी ओसाका जो कि जापान की है, नाओमी ओसाका जो कि जापान की है। तो ये सारे फैक्ट्स को आपको याद रखना है। देखिए ये जो नोवाक जोकोविच है इन्होंने हराया था स्टीफानो सित्सिपास को, ठीक है, इस इन, इनको हराया फ्रेंच ओपन में, और ये इनका 19वां ग्रैंड स्लैम अवार्ड है, ठीक है। ये जो सर्बिया के खिलाड़ी हैं नोवाक जोकोविच, ये इनका 19वां ग्रैंड स्लैम अवार्ड है। और ये जो राफेल नडाल और रोजर फेडरर है ये 20 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं, तो इससे अब एक ही ग्रैंड स्लैम ये नीचे रह चुके हैं, पीछे रह चुके हैं, ठीक है। तो हमारा ये यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो बन सकते थे वो हम लोगों ने देखे। एनविजन मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? एनविजन मिशन जो कि एक स्पेस मिशन है, ठीक है, एनविजन मिशन जो कि एक स्पेस मिशन है। देखिए एनविजन मिशन को ईएसए के यानी कि यूरोपियन, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, ठीक है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी। अच्छा ये क्यों लॉन्च किया जाएगा? तो वीनस यानी कि शुक्र ग्रह के वायुमंडल का, शुक्र ग्रह के एनवायरनमेंट का अध्ययन करने के लिए, स्टडी करने के लिए, ठीक है, इसका ये एनविजन मिशन को लॉन्च किया जाएगा 2030 तक, 2030 तक इसको लॉन्च किया जाएगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। और ये इस यूरोपियन स्पेस एजेंसी जो है नासा के सहयोग से इस मिशन को लॉन्च करेगा, नासा के सहयोग से इस मिशन को लॉन्च करेगा शुक्र ग्रह के वायुमंडल को अध्ययन करने के लिए। अभी-अभी हमने देखा था कि नासा, नासा का भी एक मिशन आया था, ठीक है, दाविंसी, दाविंसी और वेरिटास, ठीक है, वेरिटास, जो कि वीनस यानी कि शुक्र ग्रह के वायुमंडल, शुक्र ग्रह के वायुमंडल के अध्ययन के लिए इन दो मिशन को भी नासा के द्वारा ही लॉन्च किया जाएगा 2030 तक। तो ये आपको इसे भी याद रखना है, ठीक है, नासा के। और ये जो ईएसए है नासा के सहयोग से ही इन्विजन मिशन को लॉन्च करेगा 2030 तक शुक्र ग्रह के अध्ययन करने। वहीं पर बात करते हैं इसरो की, तो इसरो के द्वारा भी यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, हमारा प्यारा भारत के द्वारा भी क्या कोई शुक्र ग्रह के वायुमंडल के अध्ययन के लिए कोई मिशन लॉन्च किया जाएगा? तो हाँ, शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए इसरो के द्वारा शुक्रयान वन लॉन्च किया जाएगा, शुक्रयान वन लॉन्च किया जाएगा 2023 तक, ठीक है, 2023 में शुक्रयान वन लॉन्च किया जाएगा, तो इसे को आपको याद रखना है। वहीं बात करते हैं इसरो की, तो इसरो का जो स्थापना हुआ था वो हुआ था 15 अगस्त यानी कि इंडिपेंडेंस डे उन्नीस सौ उनहत्तर को, ठीक है, उन्नीस सौ को, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। अभी इसके चीफ कौन है? तो के सिवन है, ठीक है। अगर यूरोपियन स्पेस एजेंसी की बात करें, यूरोपियन स्पेस एजेंसी की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। और इसके अभी कौन हेड कौन है, चीफ कौन है? तो इसके चीफ हैं जोहान डिट्रिच, जोहान डिट्रिच वार्नर, ठीक है। इस यूरोपियन स्पेस एजेंसी के जो अभी हेड हैं वो हैं जोहान डिट्रिच वार्नर, ठीक है। आपको इसको याद रखना है यहाँ से। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021 आ गई है, ठीक है। ग्लोबली स्किल्स किस देश का कैसा है, कैसा डेवलपमेंट है, तो इसकी रिपोर्ट आ गई है। और इस रिपोर्ट को टॉप किया है, 2021 वाले रिपोर्ट को टॉप किया है स्विट्जरलैंड ने, ठीक है। स्विट्जरलैंड ने इसको टॉप किया है। तो वहीं दूसरा स्थान पर रहा है लग्जमबर्ग, ठीक है। लग्जमबर्ग दूसरे स्थान पर रहा है, तीसरे स्थान पर ऑस्ट्रिया रहा है। और भारत का स्थान कितना है? तो भारत रहा है सड़सठवें स्थान, यानी कि सिक्सटी सेवेंथ पोजीशन पर भारत रहा है ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021 में सड़सठवें पोजीशन पर, सिक्सटी सेवेंथ पोजीशन पर ये रहा है। तो इसका मतलब है कि भारत अभी बहुत ही पीछे है। देखिए क्या होता है कि भारत में जो देखा गया है, जो रिपोर्ट आया है कि भारत में मैथमेटिक्स के क्षेत्र में, ठीक है, मैथमेटिक्स, क्लाउड कंप्यूटिंग, ठीक है, मशीन लर्निंग के क्षेत्र में जो इसका रेशियो, इसका स्कोर है वो अच्छा है, लेकिन जो डिजिटल स्किल है, ठीक है, डिजिटल स्किल में इसका स्कोर थोड़ा कम रहा है और इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। डिजिटल स्किल में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो क्या होगा, हमारा कुछ रैंकिंग में सुधार होगा, ठीक है। तो आपको इसे याद रखना है कि इंडिया का स्थान कितना है, सड़सठवां है, सिक्सटी सेवेंथ है। फर्स्ट स्थान पर रहा है स्विट्जरलैंड, दूसरा स्थान पर लग्जमबर्ग और तीसरा स्थान पर रहा है ऑस्ट्रिया ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021 में, ठीक है। वहीं पर बात करते हैं रिलीफ घर घर राशन, ठीक है, रिलीफ घर घर राशन यानी कि राहत घर घर राशन कार्यक्रम की शुरुआत किस बैंक के द्वारा किया गया है? देखिए रिलीफ जो घर घर राशन है इसकी शुरुआत आईडीएफसी बैंक के कर्मचारियों के द्वारा किया गया है, ठीक है, या बोल सकते हैं आईडीएफसी बैंक ने इसकी शुरुआत की है रिलीफ घर घर राशन। और किस लिए किया है? तो कोविड नाइन्टीन से, ठीक है, कोविड नाइन्टीन से इफेक्टेड, इफेक्टेड जो लोग हैं, कोविड नाइन्टीन के कारण जो अफेक्टेड लोग हैं, जिसके प्रभावित हैं, क्या हुआ है कि लोगों के कुछ के घर उजड़ गए हैं, लोग किसी के ने अपने की कमाने वाले लोगों का जान गंवा दिया है, तो बहुत सारे यहाँ पर क्या है कि, कि अभी दुविधा चल रहा है देश में, ठीक है। तो इस कारण से कोविड नाइन्टीन से इफेक्टेड अफेक्टेड लोगों को, प्रभावित लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए राहत घर घर राशन की शुरुआत आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा किया गया है। इसके तहत पचास हजार, पचास हजार, ठीक है, इस कार्यक्रम के तहत पचास हजार ग्राहकों को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के खाता धारकों के लिए, ठीक है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एम्प्लॉइज के द्वारा, ठीक है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एम्प्लॉइज ने अपने अपने सैलरीज में, ठीक है, अपने अपने सैलरीज से इसके लिए योगदान किया है। तो अपने अपने सैलरीज से आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एम्प्लॉइज ने इस कार्यक्रम के लिए योगदान किया है। इसमें क्या करेंगे कि जो एम्प्लॉई होंगे, ठीक है, एम्प्लॉई होंगे वो क्या करेंगे, राशन किट खरीदेंगे, ठीक है, राशन किट खरीदेंगे और उस किट में रहेगा, उस किट में क्या क्या रहेगा तो आपको ये जानने का जरूरत नहीं है। तो इसमें किट खरीदेंगे और लोगों को वो वितरण करेंगे, राहत घर घर राशन कार्यक्रम इसके तहत किया गया है। वहीं बात करते हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में, ठीक है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके अभी सीईओ कौन है? तो वी वैद्यनाथन, ठीक है, वी वैद्यनाथन। आपको इसे भी याद रखना है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके अभी सीईओ हैं वी वैद्यनाथन और इसकी स्थापना हुई थी अक्टूबर 2015 में। देखिए यहाँ पर बात करते हैं एचडीएफसी की, तो एचडीएफसी के अभी अध्यक्ष कौन है, यानी कि एचडीएफसी के प्रमुख कौन है? तो एचडीएफसी के प्रमुख हैं अतनु चक्रवर्ती, ठीक है, अतनु चक्रवर्ती एचडीएफसी के अभी प्रमुख हैं। आपको इसे याद रखना है और जितने भी अपडेटेड नॉलेज होते हैं, जितने भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन होते हैं वो आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। अतनु चक्रवर्ती हैं अभी एचडीएफसी के। वही आपका बात करें एसबीआई का, तो एसबीआई ने अभी अभी, ठीक है, एक कवच, इसे भी याद रख लीजिएगा, कवच होम लोन पर्सनल क्या किया है, कवच पर्सनल लोन, ठीक है, कवच पर्सनल लोन स्कीम को अभी अभी इन्होंने लॉन्च किया है। तो कोविड नाइन्टीन से इफेक्टेड लोग जो हैं, यानी कि एसबीआई के जो खाता धारक हैं, उनके लिए कम इंटरेस्ट रेट पर ये क्या करेंगे, पर्सनल लोन देंगे, ताकि लोग कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्टेड जो लोग हैं वो अपना इलाज करवा पाए, ठीक है। तो कवच पर्सनल लोन स्कीम किसके तहत, कौन से बैंक ने शुरुआत किया है, एसबीआई ने। बात करते हैं एसबीआई की, तो एसबीआई के अभी एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो मुंबई में है और इसके अभी चेयरपर्सन है दिनेश कुमार खारा। इसके चेयरपर्सन है दिनेश कुमार खारा। कभी-कभी टैग लाइन भी पूछ लिया जाता है बैंकों के, तो एसबीआई का टैग लाइन आपको याद रखना है कि the banker to everyone, the banker, banker to everyone, ठीक है, बैंकर टू एवरीवन। आप ये सब पॉइंट्स को याद रख लीजिएगा, ठीक है, याद रख लीजिए या, या नोट कर लीजिएगा। The banker to every Indian, ठीक है, बैंकर टू एवरी इंडियन, ये है टैगलाइन एसबीआई का। तो वहीं आईसीआईसी की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक के जो अभी चीफ हैं, प्रमुख हैं, वो कौन है, आईसीआईसीआई के प्रमुख हैं अभी संदीप बख्शी, संदीप बख्शी, ये भी आपको याद रखना है, संदीप बख्शी। चलिए ये हो गया कि जी रिलीफ, रिलीफ घर घर राशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो आईडीएफसी बैंक के द्वारा। हमारा अगला क्वेश्चन है अंकटाड, ठीक है, अंकटाड एक संस्था है, यूनाइटेड नेशन का एक सब्सिडरी संस्था है। तो इसका जो नया महासचिव यानी कि सेक्रेटरी जनरल कौन बनी है? तो सेक्रेटरी जनरल बनी है अंकटाड की रिबेका ग्रीन्सपन, ठीक है, रिबेका ग्रीन्सपन बनी है अंकटाड की। अंकटाड का फुल फॉर्म क्या होता है? अंकटाड का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनाइटेड नेशंस, ठीक है, United Nations conference, United Nation conference on trade and development, trade and development. आपको इसे याद रखना है। अंकटाड का, अंकटाड का अभी नया महासचिव बनी है रिबेका ग्रिन्सपन। ये किसको रिप्लेस करेंगी? तो इजाबेल ड्यूरेंट को ये रिप्लेस करेंगी, मतलब इनका ये जगह लेंगे। डेविड मलपास कौन है? वर्ल्ड बैंक के चीफ हैं, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के चीफ हैं। तो अंकटाड का जो हेडक्वार्टर कभी कभी पूछता है आपसे, ये क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो अंकटाड का हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी तीस दिसंबर, तीस दिसंबर 1964, यानी कि 1964 को इसकी स्थापना हुई थी अंकटाड की स्थापना, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्थापना हुआ था 30 दिसंबर 1964 को। और इसकी अभी सेक्रेटरी जनरल कौन बनी? रिबेका ग्रीन्सपन। किसका स्थान लेंगी? इजाबेल ड्यूरेंट का, ठीक है, इजाबेल ड्यूरेंट का। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है इसे भी आपको याद रखना है, क्योंकि हेडक्वार्टर भी पूछ लिया जाता है। चलिए आगे है, माई लैब का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? देखिए ये माई लैब जो है एक बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है, ठीक है, एक बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है। और ये जो बायोटेक्नोलॉजी कंपनी माई लैब है, इसका जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, इसे ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार को बनाया गया है। माई लैब का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? अक्षय कुमार को। इसे आपको याद रखना है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। और अक्षय कुमार को च्यवनप्राश का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया, च्यवनप्राश का भी ब्रांड एम्बेसडर है अक्षय कुमार अभी, और ये बन गए हैं माई लैब के भी ब्रांड एम्बेसडर। वहीं बात करते हैं आलिया भट्ट मिंत्रा की ब्रांड एम्बेसडर है, मिंत्रा की ब्रांड एम्बेसडर है। रविंद्र जडेजा है, रविंद्र जडेजा जो है एसिक्स, ठीक है, A S I C S Asics, जो कि एक जापानी स्पोर्ट्स वियर कंपनी है, ठीक है, जापानीज स्पोर्ट्स वियर कंपनी है, इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं अभी, ठीक है, रविंद्र जडेजा। वहीं राजकुमार राव जो है सिस्का ग्रुप, ठीक है, सिस्का एलईडी आप लोगों ने सुना होगा, सिस्का ग्रुप के क्या है अभी ब्रांड एम्बेसडर हैं राजकुमार राव। चलिए हो गया हमारा यहाँ तक का। अब हम लोग देखते हैं कि दुनिया का पहला मास्क मुक्त, मास्क फ्री, ठीक है, मास्क मुक्त, मास्क मुक्त देश कौन होगा? तो देखिए इजरायल के अभी अभी इजरायल के स्वास्थ्य मंत्री हैं यूली एडेल्टिन, एडेल्स्टीन, ठीक है, यूली एडेल्स्टीन जो है, इन्होंने अभी घोषणा किया कि 15 जून से, ठीक है, 15 जून से इजरायल जो होगा मास्क फ्री हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो लोग होंगे विदाउट मास्क घूम सकते हैं, लेकिन जो बाहर होंगे इंटरनेशनल जो फ्लाइट होगा, इंटरनेशनल फ्लाइट बाहर जाने के जो प्रतिबंध है वो लगे रहेंगे, लेकिन देश के अंदर 15 जून से इजरायल में मास्क फ्री लोग घूम सकते हैं, ये कहा यूली एडलस्टीन ने। और ये पहला मास्क मुक्त देश बन गया इजरायल दुनिया का, ठीक है। तो इसको याद रखना है, ठीक है। और इजरायल के जो प्रधानमंत्री अभी बेंजामिन नेतन्याहू हैं, लेकिन बनने वाले कौन हैं? तो ने-, बे-, नेफ्ताली बेनेट, ठीक है, ये बनने वाली हैं। और बात करते हैं कि जो यहाँ के करेंसी है वो वो क्या है, तो न्यू सेकेल है, ठीक है, न्यू सेकेल यहाँ की करेंसी है। तो आपको ये सारे फैक्ट्स याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको अ-, हमारा वीडियोज का कंटेंट अच्छा लगता है तो आप हमारे वीडियोज को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 2 और ग्रुप डी के लिए एक बहुत ही एक्साइटिंग कोर्स आप लोगों के लिए लॉन्च किया जा रहा है। और कब से इसका अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा, कब से ये बैच स्टार्ट होगा, 100 दिनों का कोर्स होगा जिसमें कि पूरे, पूरे सिलेबस का तैयारी आप लोगों को करा जाएगा। पूरा डेडिकेटेड टीम के द्वारा एक बहुत ही अच्छे कंटेंट का बेस्ट एनालिसिस के साथ आपको 20,000 प्लस क्वेश्चन का यहाँ पर स्टडी मटेरियल दिया जाएगा और उसके बाद उसका एनालिसिस भी करवाया जाएगा। Maths, GK, GS, current affairs, static GK, सारा कुछ आपको हमारे ही चैनल पर एक बहुत ही, अ, डेडिकेटेड टीम के द्वारा एक बहुत ही उत्कृष्ट गुणवत्ता वाले यानी कि बेस्ट क्वालिटी वाले कंटेंट के साथ आपको 100 दिनों का तैयारी यहाँ पर कराया जाएगा। तो आप लोग उस बैच से, उस सीरीज से जुड़ना ना भूलें। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को जरूर दबाना होगा, जिससे कि सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तब तक के लिए अलविदा, स्वस्थ रहें, सेफ रहें।